आदाब मैं तारीक आजमी हो आप देख रहा है PNN24 लियूस अबर वही जो हो सही देश के पहले शहीद अगनीवीर के बाद अब अगनीवीर योजना को ले करके अलग-अलग सवाल मुक्तलिफ हिस्सों में उठना शुरू हो गया है मुक्तलिफ सियासी पार्टिएं इस मुद्दे को ले करके अपने-अपने सवालात उडाना चलू कर चुकी है इस बीच करणल रोहित चौदरी ने एक बहा सवाल उडाया है और उन्होंने इस बात को कहा है कि अगनी वीर योजना में जिनको ट्रेनिंग दिया जा रहा है उनकी ट्रेनिंग ही मुकम्मिल नहीं हो रही है और ये योजना पूरी तरीके से एक तरीके से पूरी तरीके से योजना ये सपल नहीं है इस योजना के उपर सवालिय निशान उन्होंने पैदा किया है। करणल रोहित चौदरी ने अपने बयान में कहा कि अगली भीर अक्षे गादब की शहादत से दो बाते सामने आती हैं। पहरी बाद कि क्या छे महीने की ट्रेनिंग के बाद हमारे सैनिक वो सही सैनिक और पुरा सैनिक बन पाया नहीं बन पाया। क्यों क्योंकि हमारे नियवेच सैना में यह साल की ट्रेनिंग होती है और और मेदर सैनिक बनने के लिए छे साल लग जाते हैं कि उसको जंगल में पहार में आई आप्लिट्यूड में डेजर्ट में सब्चेकर डिप्लार किया जा सके बहुत सारे कोर्सिस करने पड़ते हैं करने पड़ते हैं फिजिकली बैटरी और क्लाइमेटिकली धील करने के लिए ताकत हासिल करने भड़ती है क्या उच्छे आप छे वहीने की ट्रेनिंग के अंदर में जाएगा बन जाएगा नहीं हो सकता तो इस सवाल बंदा है इस अधरिपत स्कीम की वाइफिलेटी के काम कर सकता है चाहिए य vivi ह की अध़िए चाहिए इसके बताना चाहिए कि क कि सेराने भी माना है कि ये अगनी वीर पूरी तरह से वेल ट्रेंड नहीं है नार्मल सहरिक से एक तिहारी ट्रेंड है तो इसलिए इसलिए उन्होंने employability restrictions कि ये किसी भी sensitive जगह पे किसी भी जगह पे अकेला deploy नहीं हो सकता harsh conditions के अंदर deploy नहीं हो सकता ये सेना नी policy है तो इसका मतलब सेना सेना अगनी वीर पूरी तरह विश्वास नहीं कर सकता क्यों क्योंकि वो fully trade नहीं है ये देश की स्वरक्षा के साथ और अगनी वीर की जिन्दी के साथ दोलों के साथ खिलवार है हमारे वीडियो को शेयर करें मैं तारीक आजमी अल्ला हाफिज